नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जी हाँ, हम दोस्तों आज बात कर रहे हैं ऐसे पदार्थ की जो आपकी कब्ज़ को बिल्कुल दूर कर सकता है। दोस्तों, ऐसा कोई इलाज नहीं है जो आपकी कब्ज़ को दूर ना कर सकता हो, पर आज जिस उपाय की मैं बात कर रही हूँ उस उपाय से आप अपनी कब्ज़ को बिल्कुल दूर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो मैं बात कर रही हूँ वो है एलोवेरा, यानी कि जो कब्ज़ को बिल्कुल दूर कर देगा। जी हाँ, एलोवेरा दोस्तों हिंदी में कहें तो Ghritkumari. दोस्तों ये ऐसा पौधा है जो भारत में हर एक जगह पाया जाता है। ऐसी कोई भी राज्य व देश नहीं है जहां ये आपको आसानी से नहीं मिलेगा। एलोवेरा की खेती भी की जाती है, जिससे कई प्रकार के सौंदर्य प्रोडक्ट और दवाइयाँ औषधियों के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों एलोवेरा हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। आज हम कब्ज़ की समस्या को दूर करने की बात कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आप एलोवेरा से कब्ज़ की समस्या को दूर कर सकते हैं क्योंकि यह पेट के विकारों को भी रखता है दूर। तो आइए जानते हैं क्या है इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में ऐसे उपाय बताए जा रहे हैं जिनका आप प्रयोग कर अपनी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। पेट के विकारों को भी करता है दूर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको पेट की किसी भी तरह की परेशानी हो, दर्द हो, कब्ज हो, अल्सर, गैस, किसी भी प्रकार के रोगों के लिए Ghritkumari हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद औषधि मानी गई है और ये बहुत ही जल्द असर करती है। एलोवेरा के रस में नींबू का रस मिलाकर और उसमें काली मिर्च के पानी से बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। पेट में अफरा हो गया हो या आराम ना मिल रहा हो तो Ghritkumari के गूदे को 10 ग्राम सेवन करने से पेट में आराम बहुत मिलता है। अब बात करते हैं पुरानी कब्ज को ठीक करने की। जी हाँ दोस्तों, कितना भी पुराना कब्ज क्यों ना हो आपको वो जल्द ही ठीक कर देगा। अगर आपको कितनी भी पुरानी कब्ज हो तो आपको रोजाना एलोवेरा का जूस का सेवन करें। इसके लिए यदि आप अरंडी के तेल में Ghritkumari का जल मिलाकर उसे खाएं या पिएं तो कितना भी पुराना कब्ज हो खत्म हो जाएगा बहुत ही जल्द। बच्चों की कब्ज में भी बहुत जल्द आराम लाता है एलोवेरा। छोटे बच्चों को पॉटी करने में परेशानी हो रही हो, स्टूल नहीं हो रहा हो, अगर हो भी रहा है तो बहुत तकलीफ हो रही हो, तो ऐसे में एलोवेरा का रस और थोड़ी सी हींग को गर्म करके बच्चे की नाभि के पास लगाएं, आपके बच्चे को पॉटी आराम से आ जाएगी। जब एलोवेरा बाहर से इतना असर करता है तो पीने में कितना फायदेमंद होता होगा आप जान ही सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब मैं बात करूंगी लीवर की। लीवर की समस्या को भी दूर करता है एलोवेरा। यदि आपका लीवर कमजोर हो, दुर्लभ हो गया हो, कितना इलाज कराने के बाद भी कोई फायदा ना हुआ हो या फिर ज़्यादा एंटीबायोटिक लेने से आपके लीवर में खराब आ गया हो, ऐसे में हमें प्राकृतिक रूप से एलोवेरा का प्रयोग करना चाहिए। इसके लिए एक किलोग्राम रस में 10 ग्राम काली मिर्च, 50 ग्राम काला नमक या सिंधा नमक और नींबू के रस में अधिक मात्रा में मिला लें तथा इस मिश्रण को रोज सुबह खाली पेट लें। इससे आपके किसी भी प्रकार का लीवर की समस्या दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, आपने देखा एलोवेरा के कितने फायदे हैं। आप इन उपायों का प्रयोग कर खुद फायदा उठाइए और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।